हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम एक्सटेंशन बोर्ड का वायरिंग करना सीखेंगे कि किस तरह से हम एक्सटेंशन बोर्ड का वायरिंग कर सकते हैं। Okay, electricalwork-LearnEasy में आप सबका स्वागत है। यह है एक्सटेंशन बोर्ड, इसमें आपको तीन sockets और तीन स्विचेस मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, सॉकेट को switch से कनेक्ट करना है, क्योंकि आपको हर एक सॉकेट को switch से कंट्रोल करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक छोटा सा वायर लेके switch के ऊपरी भाग से सॉकेट के जो फेस वाला पॉइंट है उस पर कनेक्ट करना है। तो इसी तरह से हर एक सॉकेट को switch से आपको कनेक्ट करना है। ओके, हमने सॉकेट को switch के साथ कनेक्ट कर दिया है। अभी हम फेस लाइन का काम करेंगे। ओके, जो फेस वायर है वो हम switch के जो नीचे वाला पॉइंट है उससे लेंगे। ओके, और हर एक switch के नीचे वाले पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे और एक बार बाहर निकाल देंगे। ओके, फेस लाइन का भी कनेक्शन हो चुका है। अब न्यूट्रल का काम करेंगे। जो न्यूट्रल का पॉइंट है सॉकेट में, तो तीनों सॉकेट के लिए एक तार लेंगे और तीनों सॉकेट को उसमें हम ज्वाइन कर देंगे। ओके, न्यूट्रल का वायरिंग भी हो चुका है। अब रहा अर्थिंग। अर्थिंग का तो बहुत ही इजी है। जो सॉकेट में ऊपर वाला हिस्सा होता है एक पॉइंट, उसको हम अर्थिंग बोलते हैं। तो उसको हम कनेक्ट करेंगे उसी सीरीज में, यानी एक वायर में हम तीनों अर्थिंग का पॉइंट कनेक्ट करके बाहर निकाल देंगे। ओके, अर्थिंग का भी काम कंप्लीट हो चुका है। वायरिंग तीनों वायर का कनेक्शन ठीक से हो चुका है। अभी हमें एक थ्री पिन प्लग खरीद के उसमें तीनों वायर को ठीक से जोड़ना है और एक्सटेंशन कॉर्ड को यूज़ करना है। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। Thank you very much for your love and support. आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे।